Hello friends and welcome back to my channel. चलिए कुछ नया सीखते हैं, अमेजिंग टिप्स देख लेते हैं। आज की जो सबसे पहली टिप है ना, एक ऐसा मसाला पाउडर आपको बनाना बताऊंगी जो आप बहुत सारी चीज़ों के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो आधा कप चना दाल ले लिया है, एक चौथाई कप के करीब मैंने उड़द दाल लिया है। दोनों को अच्छी तरह से मैंने पोंछ लिया है, वॉश करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इसको पोंछ ले ताकि इम्प्योरिटीज़ निकल जाए और इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा जब ये ड्राई रोस्ट हो जाए तब इसमें डालेंगे एक चौथाई कप के करीब सफ़ेद तिल। तिल हमेशा आप अनपॉलिश तिल यूज़ करें, इसके बेनिफिट ज़्यादा होते हैं। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से रोस्ट कर ले जब तक कि आपको अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। इसे बहुत जलाना नहीं है, बस खुशबू आने तक इसे करना है और इसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सेम उसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा ऑयल डाल दूंगी, एक चम्मच के करीब, और इसमें हम डालेंगे सात से आठ कश्मीरी लाल मिर्च। जी हाँ फ्रेंड्स, लाल मिर्च ये वाली लीजिएगा, इसमें तीखापन थोड़ा सा कम होता है और कलर बहुत ही बढ़िया आता है। साथ ही इसमें डालेंगे हम पंद्रह से बीस करी लीव्स यानी कि कड़ी पत्ता, जिसके गुण हमें चाहिए फ्रेंड्स बालों के लिए। तो मेरे बालों की खासियत इसी से है फ्रेंड्स, कड़ी पत्ता खाओ खूब भर भर के। वैसे कड़ी पत्ता का भी एक मैंने मसाला आपको स्पेशली बना के बताया था जो आपने बहुत पसंद किया, ये भी आपको पसंद आएगा। तो इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है और गैस को ऑफ करने के बाद मैंने इसे निकाल लिया है एक प्लेट पे। ऑयल इसमें प्रिजर्वेटिव का भी काम करेगा और अच्छी तरह से करी लीव्स और ये फ्राई भी हो जाएंगे। ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद आप सबसे पहले जो चिली है और कड़ी पत्ता है इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, क्योंकि मिक्सी जार इतना बड़ा नहीं है। तो ग्राइंड करने के बाद आप इसमें डाल दें चना दाल और उड़द दाल, बाकी की सारी चीज़ें इसमें डाल दें। साथ ही में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, एक चौथाई चम्मच के करीब, और नमक डाल दें स्वाद अनुसार। बस बहुत ही बेसिक मसाले हैं, इसे पीस लेंगे और ये हमारा Podi masala बनके रेडी है। साउथ का फेमस ये मसाला है। इस मसाले को आप आराम से रूम टेम्परेचर पे स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि हमने ऑयल में चिली और ये फ्राई किया था करी लीव्स, तो वो ऑयल एक प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, नमक भी एक प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, तो इसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं है, आराम से आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। ये मसाला अगर आपने बना के रखे, या मैंने पहले भी बहुत सारे मसाले शेयर किए थे, वो भी अगर आप बना के रखते हो तो आप फिर इंस्टेंटली इसे कोई भी रेसिपीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और लेबल लगाना ना भूलें अगर आप मेरी तरह होममेड मसाला ज़्यादा बनाते हो। कांच की बोतल में स्टोर करेंगे तो इसकी शेल्फ लाइफ ज़्यादा हो जाएगी। इस पाउडर को आप इडली और डोसा के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आपको सांभर बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अगर कुछ है नहीं तो आप पराठे के ऊपर भी इसे लगा के एंजॉय कर सकते हैं। प्लेन राइस को इसके साथ छौंक सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। कैसी लगी ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करें। चलिए अगली जो टिप है वो गाजर को लेकर है। देखिए इन सीज़न है गाजर, गाजर हमें खाना भी चाहिए सलाद के रूप में या बहुत सारे अलग रेसिपीज़ भी हम इससे बनाते हैं। तो जब भी आप गाजर लाएँ मार्केट से लाल लाल लाएँ और मीडियम साइज़ की लाएँ, ज़्यादा मोटी गाजर लाएंगे तो उसमें जो बीज का पार्ट होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है, वो अच्छा नहीं होता। ये मैं अभी आपको बताऊंगी। तो गाजर आप जब भी लाए तो मीडियम साइज़ के लाए, उसमें जो सफ़ेद पार्ट है ना वो नहीं होना चाहिए। अगर है तो वो आप निकाल दें, क्योंकि उससे ना पेट दर्द की शिकायत होती है, रेसिपी का कलर अच्छा नहीं आता। अगर गाजर का हलवा बना रही है या कोई भी रेसिपी में आप इंक्लूड कर रहे हैं तो उसका कलर अच्छा नहीं आता। तो इसका जो लाल पार्ट है ना वो आप ले लें और बीच का पार्ट आप इसको डिस्कार्ड कर कर ले, बिल्कुल भी आप उसको खाएं नहीं। स्पेशली बच्चों में ये शिकायत होती है पेट दर्द की इसे खाने के बाद, तो ये आप निकाल लें। तो इस टिप का ज़रूर ध्यान दें। और जब भी आप गाजर का हलवा बना रहे हैं तो गाजर को आप कद्दूकस करके आप एक बार घी में इसे फ्राई करें और घी में तब तक आपको इसको फ्राई करना है जब तक कि इसका जो पानी है वो छूटने ना लगे और फिर पानी सूख ना जाए, तब तक आप इसको फ्राई करेंगे तो गाजर के जो हलवे का कलर है बहुत ही बढ़िया आता है, बहुत ही अच्छा आता है। आपको कोई फूड कलर वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये टिप भी याद रखिएगा। अगली जो टिप है ये भी गाजर की हलवे को लेकर है। तो गाजर के हलवे में जब भी आप शुगर डालें, एक तो एंड में डालें और शुगर आप बैचेस में डालें, यानी थोड़ा डालें, उसे पकाएं, फिर थोड़ा डालें, फिर पकाएं, फिर थोड़ा डालें, इस तरह से तीन से चार बार में आप डालें। इस तरह से करने से एक तो इसका टेम्परेचर कम नहीं होगा और ठंडा नहीं हो जाएगा हलवा, और दूसरा कि इसका कलर बहुत बढ़िया आएगा। तो ये सारी टिप्स आप फॉलो करें जब भी आप गाजर की कोई भी रेसिपी बनाते हो तो आपकी परफेक्ट रेसिपी बनेगी। फ्रेंड्स, वैसे ये गाजर का हलवा मेरी सीक्रेट रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर की थी अभी कुछ दिन पहले, ज़रूर आप चेकआउट करें और ट्राई करें और दे आपके फीडबैक। अगली जो टिप है वो पालक को लेकर है। देखिए पालक की भी सीज़न है अभी और पालक को हम अलग-अलग रूप में खाते हैं। हम इसको पराठा भी बनाते हैं, पालक पनीर बनाते हैं, हरा भरा कबाब बनाते हैं, बहुत सारी रेसिपीज़ में पालक को इंक्लूड करते हैं। तो पालक को blanch करना ज़रूरी होता है। तो जब भी आप blanch करें, गर्म पानी में आप पालक को डालें, ठंडे पानी में नहीं, गर्म पानी में आप पालक को डालें और सिर्फ थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स ही इसको इसमें रहने दें और फिर आप इसको निकाल दें। जब आपको लगे कि पालक एकदम सॉफ्ट हो चुकी है, तुरंत ही इसको निकाल ले, इसे ओवर कुक नहीं करना है। एक बोल में निकालें जिसमें आप आइस वाला पानी इसके ऊपर डालें। इससे इसका कुकिंग प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा और जो पालक की आप रेसिपी बनाएंगे वो एकदम हरी रहेगी, आपको कोई इसमें फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सारे टिप्स अगर आप फॉलो करते हो ना तो रेसिपी की रंगत अच्छी आती है, रेसिपी अच्छी बनती है। इसलिए मैं आपसे हमेशा शेयर करती हूँ पूरी डिटेल वीडियो, ताकि आप कुछ भी मिस ना कर सको और परफेक्ट बने आपकी रेसिपी। कैसी लगी ये टिप कमेंट करें। चलिए अगली टिप है, ठंड बहुत बढ़ रही है हालाँकि यहाँ मुंबई में तो अभी फ़िलहाल समर जैसा क्लाइमेट हो रहा है, यानी गर्मी लग रही है, बीच में ठंड हो गई थी, बट मैं नॉर्दर्न साइड की बात करूँगी तो उनके लिए एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी लेके आई हूँ। तो आप मखाने ले लें एक चौथाई कप के करीब, इसे ड्राई रोस्ट कर ले, घी वगैरह में नहीं करना है। साथ ही मैं इसको और भी न्यूट्रिशियस बनाने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स, जैसे काजू बादाम मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, आप किशमिश भी ऐड कर सकते हैं। काजू बादाम ही मैं यहाँ ले रही हूँ, आप वॉलनट्स भी ऐड कर सकते हैं। इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ड्राई रोस्ट उस हद तक करना है कि सारा जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और एकदम क्रिस्प हो जाए। इसको ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सी जार में ले लेंगे फ्रेंड्स। और सुबह सुबह अगर आपने ये ड्रिंक पी लिया, आपको एनर्जेटिक महसूस होगा। सारे जो गुण हैं ड्राई फ्रूट्स और नट्स के वो आपको मिलेंगे। इसको हम पीस लेंगे। तो इसका ये जो पाउडर है ये आप स्टोर करके रख सकते हैं आराम से पंद्रह बीस दिन के लिए कोई भी एयरटाइट कंटेनर में। अभी मैं डायरेक्टली इसकी रेसिपी बना रही हूँ। तो इसमें मैं डाल दूँगी दूध एक ग्लास भर के। ये देखिए एक ग्लास भर के दूध डाला। साथ ही मैं इसमें मैं डालूंगी एक केला। जी हाँ फ्रेंड्स, केला इसमें ऐड कर रही हूँ ताकि ये बहुत ही स्मूथ बने, एकदम क्रीमी ये हमारा मिल्क शेक बने और एकदम फिलिंग ये मिल्क शेक बने। तो जो डाइट कर रहे हैं वो ये ज़रूर खाए। जो मेथी के लड्डू नहीं खाना चाहते, ड्राई फ्रूट्स लड्डू नहीं खाना चाहते, वो ये ट्राई करिए। साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा शहद डालूंगी। शहद डालना कम्प्लीटली ऑप्शन है, वैसे बनाना मीठा होता है तो शहद अगर आप थोड़ा मीठा कम पसंद करते हैं तो आप शहद को भी स्किप कर सकते हैं। इसमें मैंने ऐड कर लिया है थोड़ा सा वनीला एसेंस ताकि इसका टेस्ट बढ़ जाए। मेरे बच्चे मखाना खाना पसंद नहीं करते तो मैं उन्हें इस तरीके से मैंने उन्हें बना के दिया। उन्हें पता ही नहीं चला कि इसमें मखाने हैं, सारे बेनिफिट्स मिल गए और उनको इतना अच्छा लगा कि मैंने सोचा ये वीडियो तो आपसे शेयर करना बनता है। तो बहुत ही बढ़िया फीलिंग और वेट लॉस ये रेसिपी है फ्रेंड्स, और साथ ही में न्यूट्रिशियस ये रेसिपी है। तो इस टाइप का ड्राई फ्रूट्स मखाना और बनाना का मिल्क शेक आप बनाएं और इस पाउडर को आप स्टोर करके रख सकते हैं। फिर जब चाहिए तब बनाना डालें, दूध डालें, शहद डालें और इसे इंजॉय करें। कैसी लगी आपको ये मखाना की मिल्क शेक रेसिपी, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की वीडियो, कुछ नया सीखा कि नहीं और कौन सी टिप आपको पसंद आई ये मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो एक लाइक they दीजिएगा, यूज़फुल लगा है तो एक शेयर कर दीजिएगा आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। फ्रेंड्स ये बताइए आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, यूट्यूब से या फेसबुक से, ज़रूर बताएं और कौन से शहर से आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.